वहीं दूसरी तरफ लाइब्रेरी में पूनम और मुन्नी दोनों अकेले आपस में बातें कर रही थी और इस समय वो इंसानी रूप में नहीं थी। पूनम, हमें ज्यादा से ज्यादा बच्चों को भूतिया दुनिया में पहुंचाना होगा। तुझे पता है ना हम भूतिया दुनिया से यहाँ क्यों आए हैं? स्कूल में आत्मा बुलाने का खेल। आरती के होश उड़ जाते हैं। उसे अभी भी विश्वास नहीं हो रहा था। पूनम और मुन्नी कौवा खा रही है और वो भी इतने मजे से। यह देखकर आरती के तो पैरों तले जमीन ही खिसक जाती है। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। पूनम और मुन्नी कौवा खा रही है और वो भी इतने मजे से, और इन दोनों की आंखें कैसे चमक रही है। ये दोनों कितनी ज्यादा डरावनी लग रही है। इसका मतलब नैन्सी और वैशाली को भी रास्ते से हटाने वाला कोई और नहीं, यही दोनों है। ये मेरी बहन नहीं हो सकती, ये मेरी बहन नहीं हो सकती, नहीं, ये मेरी बहन नहीं है। मुन्नी अपने घर चली जाती है और पूनम कौवा खाकर अपने घर वापस आ रही थी। आरती छुप जाती है, वो पूनम के सामने नहीं आती और घर जाकर चुपचाप सोने का ड्रामा करती है। लेकिन उसे पूनम के साथ एक छत के नीचे बहुत ही ज्यादा डर लग रहा था। वो सोच रही थी कि पूनम कभी भी उसके ऊपर हमला कर सकती है।
दीदी दीदी, मैं मुन्नी के घर से वापस आ गई हूँ। मैंने आपसे कहा था बस थोड़ी ही देर में वापस आ जाऊंगी, और आप तो सो गई। उठ भी जाइए, मुझे आपसे बात करनी है।
मैं तुम्हारा असली चेहरा सबके सामने लेकर आऊंगी, तुम्हारा सच सबको बताकर रहूंगी और अपनी बहन को भी ढूंढूंगी, क्योंकि मैं जानती हूँ तुम मेरी बहन नहीं हो, बहरूपिया हो, चुड़ैल हो। तुम्हें तो रंगे हाथों पकड़ूंगी, छोड़ूंगी नहीं तुम्हें। आरती पूनम को ऐसा दिखाती है जैसा वो सो रही हो, लेकिन वो पूरी रात एक मिनट के लिए भी नहीं सोती, क्योंकि उसे डर लग रहा था, क्योंकि उसने पूनम का असली चेहरा देख लिया था। सुबह हो जाने के बाद दोनों बहनें स्कूल चली जाती है और आरती लंच टाइम तक पूनम की क्लास में पांच बार आ चुकी थी।
आरती, या तो तुम पूनम के पास बैठ जाओ या फिर पूनम को अपने साथ ले जाओ। यहाँ क्लास चल रही है, बार बार तुम बच्चों को और मुझे डिस्टर्ब कर रही हो। इतना ही ज्यादा प्यार उमड़ रहा है तो दोनों को स्कूल आने की जरूरत ही क्या है। दीदी, आपको क्या हो गया है? आपकी तबीयत तो ठीक है? आप बार बार मेरी क्लास में क्यों आ रही हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ। आप बताइए आपको क्या हुआ है?
कुछ नहीं पूनम, बस रात को एक डरावना सपना देखा जिस वजह से मैं बहुत ही ज्यादा डर गई। मुझे लगा जैसे कोई तुम्हें मुझसे छीन कर ले गया हो, बस तुम्हें खोने का डर, और कोई बात नहीं।
दीदी, आप अपनी क्लास में जाइए और आराम से पढ़ाई कीजिए और मुझे भी करने दीजिए। मुझे आपसे छीन कर कोई नहीं ले जा रहा और मैं कहीं नहीं जा रही। मैं हमेशा आपके पास ही रहूंगी, ठीक है? अब आप जाइए, आराम से क्लास में बैठकर पढ़ाई कीजिए और मुझे भी करने दीजिए।
आरती पूनम और मुन्नी के ऊपर नजर रख रही थी और वो अपनी क्लास में चली जाती है, लेकिन उसका दिल और दिमाग अपनी बहन की क्लास में ही लगा हुआ था।
नैन्सी और वैशाली के माता पिता का दुख मुझसे देखा नहीं जा रहा था। वो कितने ज़्यादा दुखी थे अपनी बेटियों के लिए, और वो क्यों ना होते। मेरे सीने में अभी भी आग जल रही है कि मेरी बहन कहाँ है, वो जिंदा भी है या नहीं, और वो बहरूपिया क्या करने आई है, बच्चों को कहाँ लेकर जा रही है, खा रही है, क्या कर रही है। मुझे पूनम और मुन्नी के ऊपर नजर रखनी होगी। मैं और बच्चों को नुकसान नहीं पहुंचाने दूंगी। मैं इन दोनों को रंगे हाथों जरूर पकड़ूंगी।
आरती खड़ी हो जाओ, क्या सोच रही हो? मैं पागल हूँ, इतनी देर से तुमसे सवाल पर सवाल पूछे जा रही हूँ और तुम अपनी मस्ती में मस्त हो। क्या हुआ, क्या सोच रही हो?
सॉरी मैम, आप क्या पूछ रही थी?
कुछ नहीं पूछ रही, बैठ जाओ। आरती, तुम्हें क्या हुआ है? तुम इस क्लास की सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट स्टूडेंट हो। सुबह से देख रही हूँ तुम खोई खोई हो। सब ठीक तो है ना? अगर कोई प्रॉब्लम हो तो मुझसे शेयर कर सकती हो।
वो मैम, थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है, बस इस वजह से। अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो सबसे पहले आपसे ही शेयर करूंगी। और ऐसा कहकर आरती अपनी जगह पर बैठ जाती है। आरती अपनी क्लास की सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट स्टूडेंट थी, इसलिए टीचर भी उसे ज़्यादा कुछ नहीं कहती थी। वहीं दूसरी तरफ लाइब्रेरी में पूनम और मुन्नी दोनों अकेले आपस में बातें कर रही थी और इस समय वो इंसानी रूप में नहीं थी। पूनम, हमें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को भूतिया दुनिया में पहुंचाना होगा। तुझे पता है ना हम भूतिया दुनिया से यहाँ क्यों आए हैं? सिर्फ अभी तक दो ही बच्चे भूतिया दुनिया में गए हैं। हमें जल्द से जल्द ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को भूतिया दुनिया में पहुंचाना होगा। ब्लडी मैरी ने हमें क्या काम सौंपा है, तू जानती है ना?
हाँ हाँ, मुझे सब अच्छी तरह से पता है। और उस ब्लडी मैरी ने अपनी भूतिया दुनिया में सबसे ज्यादा होशियार, अकलमंद और इंटेलिजेंट हम दोनों को ही समझा है। तभी तो अपनी दुनिया से वापस हमें भेजा और हमारे ऊपर भरोसा किया। बेचारे स्कूल वाले समझ रहे हैं कि हम वही पुरानी वाली पूनम और मुन्नी हैं। उन्हें क्या पता कि हम तो मर चुके हैं और मरकर चुड़ैल बन चुके हैं और अब हम भूतिया दुनिया के लिए काम कर रहे हैं। बेचारे बेवकूफ।
और सबसे ज्यादा तो तेरी बहन बेवकूफ है, तुझसे कितना प्यार करती है।
मुन्नी, हमें चौकन्ना रहना होगा। हमें मांस खाने की आदत है। हम कौवे बिल्लियाँ ये सब खाते हैं और वो आरती की बच्ची घर पर घास फूस बनाती है, आलू बनाती है, जिसे देखकर मुझे उल्टियाँ आती है। मैंने तीन दिन से कुछ नहीं खाया। उसे मेरे ऊपर शक हो सकता है। अगर हमारे ऊपर किसी को शक हो गया और किसी ने हमारे काम में बाधा डाल दी तो हम वो नहीं कर पाएंगे जो ब्लडी मैरी ने हमें करने को दिया है। याद आया मुन्नी, तुम्हें पता है रात ब्लडी मैरी आई थी और उसने कहा कि उस किताब को ढूंढो जिसके अंदर ब्लडी मैरी की कहानी लिखी है। मैंने घर का चप्पा चप्पा देख लिया लेकिन वो किताब नहीं मिल रही। उसके अंदर सब कुछ लिखा हुआ है। अगर वो आरती के हाथ लग गई तो सब कुछ खत्म हो जाएगा।
आरती लाइब्रेरी के बाहर खड़ी हुई थी और वो मुन्नी और पूनम की सारी बातें सुन रही थी। उसने पूनम और मुन्नी को उनके असली रूप में देख लिया था और आरती को ये भी पता चल चुका था कि पूनम और मुन्नी मर चुकी है और उन दोनों की आत्मा ब्लडी मैरी के कब्जे में है। आरती ये सब सुनकर बहुत ही ज्यादा फूट फूट कर रोती है। <laughs> ये सब सुनने से पहले, ये सब देखने से पहले मैं मर क्यों नहीं गई? मेरी बहन और मुन्नी दोनों इस दुनिया में नहीं रही, वो दोनों चुड़ैल बन गई और ये खास मकसद के लिए इस स्कूल में वापस आई है। नैन्सी और वैशाली को भी इन्होंने ब्लडी मैरी के भेंट उतार दिया। मेरी बहन ऐसी नहीं थी, वो बहुत अच्छी थी। उसकी आत्मा को ब्लडी मैरी ने अपने कब्जे में कर रखा है और वो जैसा चाहती है वैसा करवा रही है। और ये किस किताब की बातें कर रही है? याद आया, वैशाली बता रही थी पूनम और मुन्नी एक खेल खेलने के बारे में बात कर रही थी। पूनम कुछ समय पहले एक किताब खरीद कर लेकर आई थी जो मैंने उसे छीन कर फेंक दी थी, लेकिन वो किताब घर में ही होगी। मुझे इस किताब को ढूंढना होगा। हाँ, मुझे उस किताब को ढूंढना होगा। आरती जल्दी से अपनी क्लास में आकर बैठ जाती है और वो छुट्टी होने का इंतजार करती है। वहीं दूसरी तरफ पूनम और मुन्नी भी अपनी क्लास में आ जाती है और वो क्लास के दो बच्चों से और बात करती है। मुझे डर नहीं लगता। ऐसा हो ही नहीं सकता कि तुम्हें डर नहीं लगता। रात के अंधेरे से तो डर जरूर लगता होगा। हम दोनों बहुत ही ज्यादा बहादुर हैं, हमें बिल्कुल भी डर नहीं लगता। ना ही तो रात के अंधेरे से डर लगता है और ना ही भूतों की कहानियों से डर लगता है। हम तो बहुत ही ज्यादा डरावने डरावने कहानियां देखते हैं।
हम्म, ठीक है, तो फिर तुम्हें अपनी हिम्मत दिखानी होगी। तुम्हें पता है, हम एक खेल के बारे में जानते हैं, ब्लडी मैरी को बुलाने वाला खेल। ब्लडी मैरी भूतों की दुनिया में रहती है और वो बुलाने पर आ जाती है। अगर तुम्हें रात के अंधेरे से डर नहीं लगता तो क्या तुम ये खेल हमारे साथ खेलना चाहोगी?
सुनने में तो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है, ब्लडी मैरी को बुलाने वाला खेल। चलो ठीक है, हम तुम्हारे साथ ये खेल खेलेंगे और उस समय तुम्हें पता चल जाएगा कि हम बिल्कुल नहीं डरते, हम बहुत बहादुर हैं।
माधुरी, ये तू क्या कह रही है? अगर ब्लडी मैरी खतरनाक हुई तो? मुझे कोई रिस्क नहीं लेना। अंधेरे की बात अलग है, लेकिन भूतों की दुनिया की ब्लडी मैरी को बुलाना, ना बाबा ना, मैं नहीं खेलूंगी।
पागल मत बन, अगर हमने ब्लडी मैरी को बुलाने वाला खेल नहीं खेला तो ये हमें डरपोक समझेंगी और पूरे स्कूल में हमें डरपोक डरपोक कहकर पुकारेंगी। ये सुनना चाहती है? अरे जब ये खेल खेल सकती हैं, इन्हें डर नहीं लगता तो फिर हम क्यों नहीं? कुछ नहीं होता, हम ये खेल खेलेंगे। बेचारी माधुरी और प्रिया भी पूनम और मुन्नी की बातों में आ जाती है और वह स्कूल में ब्लडी मैरी को बुलाने वाला खेल खेलने के लिए तैयार हो जाती है। उन्हें क्या पता था कि उनकी ये रात आखिरी रात होने वाली है। वो तो बस अपनी बहादुरी दिखाना चाहती थी कि उन्हें किसी से डर नहीं लगता। छुट्टी हो जाने के बाद पूनम आरती से कहती है,
दीदी, आज मैं काम पर नहीं जाऊंगी, मैं मुन्नी के घर जा रही हूँ। एग्जाम आने वाले हैं ना, तो हम दोनों एक साथ पढ़ाई करेंगे और रात को भी मैं घर वापस नहीं आऊंगी, तो आप मेरा इंतजार मत करना, ठीक है? हम सुबह स्कूल में मिलते हैं, ठीक है?
पूनम, एग्जाम सबसे ज्यादा जरूरी है। काम का क्या है, काम तो होता ही रहेगा और तुम्हारी जगह मैं होटल में काम कर लूंगी। तुम्हें सिर्फ और सिर्फ अपनी पढ़ाई पर फोकस करना चाहिए। तुम मुन्नी के घर जाकर पढ़ाई कर सकती हो। अगर पूनम मेरे साथ घर नहीं जाएगी तो मैं आसानी से वो किताब ढूंढ सकती हूँ। ये अच्छा मौका है। पूनम सोच रही थी कि उसने आरती को बेवकूफ बनाया, लेकिन आरती तो इस मौके का इंतजार कर रही थी। पूनम मुन्नी के साथ चली जाती है और आरती घर जाकर सारा सामान इधर उधर फेंक देती है। वो बस उस किताब को ढूंढ रही थी, लेकिन उसे वो किताब नहीं मिल रही थी। आरती बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाती है। दोपहर से शाम हो जाती है। एक एक कोना ढूंढ लेती है, चप्पा चप्पा छान लेती है, लेकिन वो किताब नहीं मिलती। मैंने पूनम से किताब लेकर यहीं तो रखी थी, फिर वो अचानक कहाँ जा सकती है? उस किताब के अंदर ब्लडी मैरी को रोकने का हल है। अगर वो किताब नहीं मिली तो मैं ब्लडी मैरी को नहीं रोक सकती और न ही पूनम, मुन्नी, वैशाली, नैन्सी की आत्माओं को मुक्ति दिला सकती हूँ। मुझे उनकी आत्माओं के लिए और ब्लडी मैरी को सबक सिखाने के लिए उस किताब को ढूंढना ही होगा। आरती बहुत ही ज्यादा परेशान हो रही थी क्योंकि उसे वो किताब नहीं मिल रही थी। तभी आरती की नज़र बाहर रखे डस्टबिन के ऊपर जाती है और तुरंत आरती को याद आ जाता है कि पूनम से उन किताब को छुपाने के लिए उसने उन सभी किताबों को डस्टबिन में फेंक दिया था और वो तुरंत डस्टबिन के पास जाती है और सारा कूड़ा बाहर निकाल देती है और उसके बाद उसकी सांस में सांस आती है क्योंकि उसे वो किताब मिल जाती है। किताब को ढूंढते ढूंढते रात हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ पूनम मुन्नी माधुरी और प्रिया के साथ स्कूल में आ जाती है। तुमने जैसा कहा था हमने वैसा ही किया। हम अपने साथ चार मोमबत्ती लेकर आए हैं। शीशे के सामने खड़े होकर तीन बार bloody Mary bloody Mary bloody Mary ये बोलना है ना?
हाँ, उसके बाद ब्लडी मैरी आ जाएगी, ठीक है? दो पैंतीस पर ये खेल खेला जाएगा और दो बज चुके हैं। जल्दी से वॉशरूम में जाओ और वहां जाकर शीशे के सामने चार मोमबत्ती जलाकर एक दूसरे का हाथ पकड़कर तीन बार बोलना है, Bloody Mary Bloody Mary Bloody Mary. और हम तुम्हारे साथ नहीं जा रहे क्योंकि इस खेल को सिर्फ एक ही बार खेला जाता है। अब ये खेल तुम दोनों को खेलना है। देखते हैं कि ब्लडी मैरी को देखकर तुम डरती हो या नहीं।
माधुरी और प्रिया दोनों वॉशरूम के अंदर चली जाती है और बाहर खड़ी पूनम और मुन्नी बहुत ही ज्यादा खुश हो रही थी क्योंकि उनका काम हो चुका था। माधुरी और प्रिया शीशे के सामने जाकर मोमबत्ती जलाकर रख देती है, एक दूसरे का हाथ पकड़ लेती है। अब माधुरी और प्रिया को डर लगने लगा था।
पता नहीं क्यों मुझे बहुत ही ज्यादा डर लग रहा है। हमें स्कूल में ब्लडी मैरी को बुलाने वाला खेल नहीं खेलना। माधुरी, अभी भी समय है, चल वापस चलते हैं। मुझे बहुत ही ज्यादा डर लग रहा है।
अरे यार कुछ नहीं होता, बस पाँच मिनट ही तो है, बस दो पैंतीस पर हम ये खेल खेलना शुरू कर देंगे। ब्लडी मैरी आ जाएगी और उसे देखकर हम डरेंगे नहीं, और उसके बाद पूनम और मुन्नी को भी पता चल जाएगा कि हम किसी से नहीं डरते। डर मत, कुछ नहीं होता, मैं हूं ना। दो तीस हो रहे थे। दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़ लेती हैं और वो अपनी आंखें बंद कर लेती है। और जैसे ही दो बजकर तीस मिनट होते हैं तो वो तीन बार कहती है, Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. और तीन बार ऐसा कहती ही ब्लडी मैरी उनके सामने आ जाती है। ब्लडी मैरी बहुत ही ज़्यादा खतरनाक थी, जिसे देखकर दोनों थर थर कांपने लगती है, उनकी चीख निकल जाती है।
ब्लडी मैरी, तुम हो ब्लडी मैरी, तुम तो बहुत ज्यादा खतरनाक हो। पूनम, मुन्नी, हमें बचाओ, हमें बचाओ, हम डर गए, हम बहुत ज्यादा डर गए, ये तो बहुत ज्यादा खतरनाक है। हमें तुम डरपोक कहो, कुछ भी कहो, लेकिन प्लीज हमें यहाँ से बचा कर ले जाओ, ये बहुत ज्यादा खतरनाक है।
पूनम, पूनम, मुन्नी, तुम्हें हमारी आवाज आ रही है? प्लीज हमें बचा लो, हमें बचा लो, ब्लडी मैरी आ चुकी है। अब वो उन दोनों को भी अपने साथ ले जाएगी। किसी को पता ही नहीं कि इस स्कूल में क्या खेल खेला जा रहा है। इस स्कूल के बच्चे धीरे धीरे ऐसे ही गायब होते रहेंगे और वो भूतिया दुनिया में जाते रहेंगे और एक दिन हम इस दुनिया पर भी अपना कब्जा कर लेंगे। <laughs>
ब्लडी मैरी, हमें छोड़ दो, हमें छोड़ दो, हमें अभी नहीं मरना। ब्लडी मैरी, हमें छोड़ दो।
तुमने मुझे पुकारा और इतने प्यार से पुकारा। तुम्हारी आवाज बहुत सुरीली है, मुझसे रुका नहीं गया और देखो मैं तुरंत आ गई। अब तुम्हें मुझसे डरने की जरूरत नहीं है, डरो नहीं, तुम्हें ले जाने का समय आ चुका है।
मुन्नी और पूनम बहुत ही ज़्यादा खुश होती है क्योंकि उन्हें जिस मकसद के लिए भेजा गया था वो अपना काम अच्छी तरह से कर रही थी। माधुरी और प्रिया का रो रो कर बुरा हाल था, वो बहुत ही ज़्यादा डर रही थी। और वहीं दूसरी तरफ आरती उस किताब को पढ़ना अभी शुरू ही करती है। अब ये देखना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा कि आरती ब्लडी मैरी को रोक पाती है या नहीं, स्कूल में खूनी खेल जो खेला जा रहा है उसका पर्दाफाश कर पाती है या नहीं, और इस स्कूल से जितने स्टूडेंट्स को ब्लडी मैरी ले जा चुकी है उनकी आत्मा को मुक्ति दिला पाती है या नहीं। इस कहानी के नेक्स्ट पार्ट के लिए लाइक करें और कमेंट करें।
जादुई गोल्डन सैंडल का जादू। एक बार की बात है, सुदामापुर नाम के एक गांव में दो अनाथ बहनें रहती थी। बड़ी बहन का नाम अर्चना और छोटी बहन का नाम नीलम था। उन दोनों का एक दूसरे के अलावा इस दुनिया में और कोई नहीं था। अर्चना अपना और अपनी छोटी बहन का पेट पालने के लिए सड़क पर घूम घूम कर कबाड़ा चुनने का काम करती थी। एक बार की बात है, अर्चना की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, तब नीलम अपनी बहन अर्चना से कहती है,
दीदी, आप क्यों अपनी जिद पर अड़ी हुई हो? खराब तबीयत के कारण आप ठीक से खड़ी भी नहीं हो पा रही हो, फिर भी काम पर जाने की जिद कर रही हो। भगवान ना करे आपको कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा?
नीलम, अगर काम पर नहीं जाऊंगी तो पैसा कैसे आएगा, और अगर पैसा नहीं आएगा तो हम खाना कैसे खाएंगे? तुम समझ रही हो ना?
हाँ दीदी, आप एक काम करो, आज आप आराम कर लो, आज मैं चली जाती हूँ काम करने।
नहीं नीलम, तू स्कूल जाती है, अगर किसी स्कूल के बच्चे ने तुझे कबाड़ा बीनते हुए देख लिया तो वो सब तेरा मजाक बनाएंगे। तू ज्यादा टेंशन मत ले, मेरी तबीयत ज्यादा खराब नहीं है, मैं ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं होगा। अच्छा अब मैं चलती हूँ, तुम अंदर से दरवाजा बंद कर लो। इतना कहकर अर्चना घर से बाहर चली जाती है। घर का दाना पानी चलाने के लिए पूरे दिन धूप में अर्चना कबाड़ा चुनती रहती थी और उन्हें एक बोरे में भरकर भंगार वाले के यहाँ बेच देती थी। नमस्ते काका, ये लो, जल्दी से इस कबाड़े का वजन करके मुझे इसके पैसे दे दो।
ये ले बिटिया, डेढ़ सौ रुपए। पंद्रह किलो का भार था, इसलिए मैं तुझे डेढ़ सौ रुपया दे रहा हूँ।
जितने भी पैसे बनते हैं दे दो काका। अर्चना उन पैसों को अपनी मुट्ठी में बांधकर खुद से बातें करते हुए बढ़ती जा रही थी। तबीयत खराब में भी सुबह से शाम तक घुमक्कड़ की तरह घूम घूम कर कबाड़ा चुनने के बावजूद सिर्फ डेढ़ सौ रुपये मिलते हैं। इतने पैसे तो लाला की उधारी चुकाने में ही खत्म हो जाएंगे। आज का राशन पानी कैसे खरीदूंगी? पूरे रास्ते अर्चना को जो बातें खल रही थी उसके साथ वही होता है। लाला उससे पैसे लेने के बाद दुकान से भगा देता है। बेचारी अर्चना मुंह बनाकर घर आ जाती है। अर्चना को उदास देखकर उसकी बहन नीलम उससे कहती है,
क्या बात है दीदी, आप परेशान क्यों दिखाई पड़ रही हो?
मुझे तुम्हारी बड़ी बहन होने पर धिक्कार है, मैं तुम्हारा पेट भी नहीं भर पाती हूँ बहन।
ऐसे मत बोलो दीदी, देखना ये वक्त भी गुजर जाएगा और आप मेरे साथ हो, मेरे लिए यही बहुत है। आप वैसे भी मेरे लिए बहुत करती हो।
उसके बाद नीलम अपने पड़ोसन से थोड़ा सा आटा मांगकर लाती है और उससे अपने और अपनी बहन के लिए दो रोटी बना लेती है और दोनों बहनें आधा पेट खाना खाकर सो जाती हैं। हर एक रोज अर्चना सड़क पर घूमकर जो कबाड़ चुनती थी उसी से वो रात को अपनी भूख मिटा पाते थे। एक दिन अर्चना पूरे दिन घूमती रहती है, लेकिन उसे कहीं अच्छा कबाड़ नहीं मिलता जिससे उसकी कुछ आमदनी हो सके। सुबह से अभी तक एक रुपए का भी कबाड़ नहीं दिखाई पड़ा, अब मैं क्या करूंगी? तभी अर्चना की नजर रास्ते पर पड़ी एक साधारण सी सैंडल पर जाती है। अर्चना उसे लेकर घर आ जाती है और उसे अपनी छोटी बहन नीलम को देते हुए कहती है, नीलम ये देखो, मुझे चौराहे के बीचों बीच में ये सैंडल मिली, दिखने में तो बिल्कुल नई लग रही है, ऐसा लग रहा है किसी व्यापारी के गाड़ी से गिर गई होगी।
सच में दीदी, है तो ये बहुत ही ज्यादा खूबसूरत। मैं इसे पहन कर देखती हूँ।
नीलम उस सैंडल को अपने पैरों में पहनती है। जैसे ही वो उसे अपने पैरों में पहनती है, वैसे ही उसके फटे पुराने कपड़े नए ब्रांडेड कपड़ों में बदल जाते हैं और सैंडल का कलर भी गोल्डन कलर का हो जाता है। इतना ही नहीं, वहां पर गोल्डन कलर की चार सैंडल और प्रकट हो जाती है। ये सब देखकर दोनों बहनें हैरान हो जाती है। अरे नीलम, तुमने तो अभी फटी पुरानी सी ड्रेस पहनी हुई थी, अचानक से तुम्हारे कपड़े इतने खूबसूरत कैसे हो गए? और यहाँ इतनी सारी गोल्डन सैंडल कहाँ से आई? कहीं ये सब इस सैंडल का कमाल तो नहीं है?
हाँ दीदी, ये सब इस सैंडल की ही वजह से हुआ है। ये कोई साधारण सैंडल नहीं बल्कि जादुई सैंडल है। देखो तो जरा, एकाएक इस सैंडल का रंग सुनहरे गोल्डन कलर का हो गया है।
जादुई गोल्डन सैंडल का पुख्ता प्रमाण जानने के खातिर सैंडल को अर्चना खुद पहनती है। जादुई गोल्डन सैंडल एक बार फिर अपनी माया को प्रकट करती है और अर्चना के कपड़े भी बहुत सुंदर और ब्रांडेड कपड़ों में बदल जाते हैं और वहां पर गोल्डन कलर की चार सैंडल और प्रकट हो जाती है। नीलम, देखा तुमने, जैसे ही मैंने इस सैंडल को पहना मेरे भी कपड़े कितने खूबसूरत हो गए और यहाँ पर गोल्डन कलर के चार सैंडल और प्रकट हो गई। अब तो मुझे पूरी तरह यकीन हो चुका है कि ये कोई साधारण सैंडल नहीं बल्कि जादुई गोल्डन सैंडल है।
दीदी, इसका मतलब इस सैंडल को हम जितनी बार पहनेंगे इसमें से चार और गोल्डन सैंडल निकल जाएंगी। परंतु हम इतने सारे सैंडलों का क्या करेंगे?
नीलम, अब ये सैंडल हमारे पैसे कमाने का पात्र बनेगा।
लेकिन वो कैसे दीदी?
हम इस जादुई सैंडल से इसी तरह गोल्डन सैंडल प्रकट करवाते रहेंगे और उन्हें बेचते रहेंगे। ये सैंडल इतनी खूबसूरत है कि कोई भी हमें इसके अच्छे खासे दाम दे देगा। इस काम में हमारी कोई लागत भी नहीं लगेगी, क्योंकि ये जादुई गोल्डन सैंडल तो हमें मुफ्त में ही सैंडल दे दिया करेगी।
अरे वाह दीदी, जब हमारे पास बहुत सारे पैसे हो जाएंगे तो हम गरीब लोगों की मदद करेंगे, क्योंकि जैसे हमने गरीबी में दिन काटे हैं, हम कोशिश करेंगे कि कोई और ना काट सके।
तुम्हारी बात बिल्कुल सही है नीलम, हम एक बहुत ही बड़ा अनाथ आश्रम खोलेंगे और उसमें अनाथ बच्चों को रखेंगे। इतना सोचकर दोनों बहनें बहुत खुश होती है, परंतु उनकी ये सारी बातें पड़ोस में रहने वाली शालिनी आंटी सुन लेती है। वो मन में सोचती है।
ये क्या, इन दोनों कबाड़ी वाली को जादुई गोल्डन सैंडल मिल गई। अगर ये इनके पास रही तो ये बहुत जल्दी अमीर हो जाएंगी। मुझे कुछ तो करना होगा।
इतना सोचकर शालिनी आंटी अपने घर में जाती है और अपनी बेटी से कहती है,
बेटी, अपने घर के बगल वाले झोपड़ी में जो दो कबाड़ी बहनें रहती हैं ना, उनको अपने कबाड़ में जादुई गोल्डन सैंडल मिली है। उस सैंडल को जो भी पहनता है वो खूबसूरत हो जाता है और उसके पास गोल्डन कलर की चार सैंडल प्रकट हो जाती है। हम एक काम करते हैं, उस सैंडल को चुरा लेते हैं और चार चार करके बहुत सारी सैंडल इकट्ठा कर लेंगे और फिर उन्हें बेचकर बहुत अमीर हो जाएंगे।
तुम बिल्कुल सही कह रही हो माँ, आज रात को ही उनके घर में चोरी करवा लेते हैं।
उसके बाद दोनों माँ बेटी एक चोर को कुछ पैसे देकर अर्चना और नीलम के घर में चोरी करने को कहती है। रात में चोर उनके घर में घुसकर जादुई गोल्डन सैंडल के साथ साथ उनकी सारी सैंडल लेकर शालिनी आंटी को दे देता है। वो दोनों माँ बेटी गोल्डन सैंडल पाकर बहुत खुश होती है।
बेटी, अब हमें अमीर होने से कोई नहीं रोक सकता।
तुम सही कह रही हो माँ। अगली सुबह शालिनी बहुत सारे सैंडल दुकान में बेच देती है। जब इस बारे में अर्चना और नीलम को पता चलता है कि रातों रात उनके घर से जादुई सैंडल गायब हो गया है, तो वो दोनों बहुत उदास हो जाती है। बहन, हमने कितना कुछ सोचा था कि जादुई गोल्डन सैंडल की मदद से लोगों की मदद करेंगे और खुद भी ऐशो आराम की जिंदगी जिएंगे, पर किसी ने हमारी जादुई गोल्डन सैंडल चुरा ली।
हाँ दीदी, आप बिल्कुल सही कह रही हो। अब हम क्या करेंगे दीदी?
कुछ नहीं बहन, शायद वो गोल्डन सैंडल हमारी किस्मत में ही नहीं थी। हमारी किस्मत में कबाड़ा चुनना ही है। मैं चलती हूँ। इतना कहकर अर्चना कबाड़ा चुनने के लिए निकल जाती है। जब वो शालिनी आंटी के घर के सामने से गुजर रही होती है, तभी उसे एक बहुत मीठी सी आवाज आती है।
रुक जाओ अर्चना, मैं यहाँ हूँ, मुझे यहाँ से ले चलो। ये लोग मेरा गलत इस्तेमाल करेंगे, ये लोग बहुत लालची लोग हैं।
अरे, मेरा नाम लेकर कौन बोल रहा है? यहाँ कोई दिखाई तो नहीं दे रहा।
मैं तुम्हारी जादुई सैंडल बोल रही हूँ अर्चना, तुम शालिनी के घर के अंदर देखो, इन्होंने मुझे तुम्हारे घर से चुरा लिया है, मुझे अपने साथ ले चलो।
अर्चना शालिनी के घर में झांकती है तो वो देखती है कि सच में जादुई गोल्डन सैंडल से ही आवाज आ रही है। तुम बोल भी सकती हो?
हाँ अर्चना, लेकिन अभी इन सब बातों का समय नहीं है, मुझे जल्दी से उठाकर अपने साथ ले चलो, अभी सही मौका है।
अर्चना फटाफट जादुई गोल्डन सैंडल उठाती है और अपने घर आ जाती है और अपनी छोटी बहन को सारी बात बताती है। तब जादुई गोल्डन सैंडल कहती है,
अच्छा हुआ अर्चना तुमने मुझे बचा लिया, वरना वो लोग मेरा बहुत गलत इस्तेमाल करते। अब तुम मुझे कहीं छुपा कर रख दो।
हाँ गोल्डन सैंडल, अब तुम चिंता मत करो, हम तुम्हें कहीं नहीं जाने देंगे। इतना कहकर अर्चना जादुई सैंडल पहनती है और उसके पास चार सैंडल प्रकट हो जाती है। अर्चना जादुई गोल्डन सैंडल को छुपा देती है और बाकी की चार सैंडल लेकर बाजार चली जाती है और उन्हें बेच देती है। उन सैंडलों के उसे अच्छे दाम मिल जाते हैं, जिनसे वो मार्केट से नई और सुंदर सुंदर सैंडल खरीद लेती है और इस तरह वो सैंडल का व्यापार करने लगती है और मेहनत करके अपना और अपनी बहन का जीवन संवार लेती है। अब अर्चना अपनी जादुई गोल्डन सैंडल का बहुत अच्छे से ध्यान रखती थी, इसलिए शालिनी चाहकर भी उसे कभी दोबारा चुरा नहीं पाई। धीरे धीरे नीलम और अर्चना ने खूब तरक्की की और देखते ही देखते बहुत बड़े मुकाम पर पहुंच गई। अर्चना ने अपने जैसे अनाथ बच्चों के लिए एक बहुत बड़ा अनाथ आश्रम बनवाया और उसमें बेसहारा बच्चों को पनाह देने लगी और इसी तरह अन्य लोगों की मदद करते हुए दोनों बहनें अपना जीवन खुशी खुशी व्यतीत करने लगी।
तो कैसी लगी आपको हमारी ये कहानी, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और हाँ दोस्तों, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से नीचे लाल बटन दबाकर अभी कर ले। तो मिलते हैं आपसे फिर किसी नई कहानी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।